नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Devkumar Sahu और मैं हूं एक एमबीबीएस डॉक्टर। आज की इस पर्टिकुलर video में हम बात करेंगे blood donation के बारे में। Blood donation के पीछे छुपे हुए हर उस राज के बारे में बात करेंगे जो कि आपने कभी सुना होगा, कभी देखा होगा। क्या वो सच है, क्या वो मिथ है, इन सभी के बारे में भी हम बात करेंगे। तो इस video में मैं आपको बताऊंगा हर वो स्टेप जो कि आपको ज़रूरी होता है blood donation करने से पहले जानने के लिए। तो चलिए इस video को स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से लेकर के। आपको पता होना चाहिए कि ब्लड हमारे शरीर का एक अभिन्न अंग होता है। ब्लड मतलब कि खून केवल लाल रंग का पानी नहीं होता है, उसमें अलग-अलग तरीके के कोशिकाएं होती हैं, सेल्स होते हैं। कुछ लाल कलर के होते हैं, कुछ सफ़ेद कलर के होते हैं। लाल रक्त कणिकाएँ, श्वेत रक्त कणिकाएँ, जिसे red blood cells, white blood cells या प्लेटलेट्स भी कहा जाता है। ये तीनों अलग-अलग कैटेगरी के सेल्स होते हैं जिनका बॉडी में अलग-अलग काम होता है। ब्लड मतलब कि रेड सेल्स होते हैं, उनका काम होता है शरीर में ऑक्सीजन का प्रवाह करना। सांस के थ्रू जब हम ऑक्सीजन लेते हैं तो उसे शरीर के हर उस टिश्यू, हर उस ऊतक, हर उस कोशिका तक पहुंचाना ब्लड की जिम्मेदारी होती है। बहुत से ऐसे कंडीशंस होते हैं जब शरीर में खून की कमी हो जाती है। जब किसी व्यक्ति के उम्र के हिसाब से या उसके शरीर की संरचना के हिसाब से या उसके रहने वाले स्थान के हिसाब से ब्लड की मात्रा कम हो जाती है, तब उसे एनीमिया मतलब कि खून की कमी कहा जाता है। यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि ये खून की कमी मतलब कि एनीमिया बहुत सारे अलग-अलग कारणों की वजह से हो सकता है। हमारे खान-पान में कुछ कमी है उसकी वजह से भी हो सकता है, जिसे न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी एनीमिया कहा जाता है। इसमें आयरन की कमी हो सकती है शरीर में या विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो सकती है। मान के चलो कोई ऐसा पेशेंट है जिसकी दोनों किडनी खराब हो चुके हैं, उसमें भी खून की कमी होती है। आपको पता होना चाहिए कि खून को बनाने वाला एक हार्मोन होता है एरिथ्रोपोइटिन, और ये हार्मोन हमारी किडनी बनाती है। जब किडनी फेलियर हो जाता है, किडनी ख़राब हो जाती है, तब ऐसे कंडीशन में किडनी वो हार्मोन प्रोड्यूस नहीं कर पाता है और शरीर में खून की कमी होने लग जाती है। इसके अलावा किसी को ब्लड कैंसर भी हो सकता है। कैंसर आज के टाइम में काफ़ी डेंजरस बीमारी है और इसके ऊपर भी मैंने एक video बना करके रखा है कि कैसे कैंसर का एक नया ट्रीटमेंट आया है। आप अगर चाहें तो video उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां पर जा कर के चेक कर सकते हैं ब्लड कैंसर के नए ट्रीटमेंट के बारे में। ब्लड कैंसर एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉज है शरीर में खून की कमी की वजह से। क्या होता है कि हमारी हड्डियों में खून बनता है, जब ब्लड कैंसर होता है तो कैंसर वाली कोशिकाएं अपना नंबर बहुत ज़्यादा बढ़ाती हैं, बहुत ज़्यादा संख्या में वो हमारे हड्डियों के अंदर में भर जाती हैं। इसकी वजह से हमारे सामान्य रक्त कणिकाओं को वो जगह नहीं मिल पाता है, वो स्पेस नहीं मिल पाता है जिसमें वो प्रोलीफरेट होकर के अपना नंबर बढ़ा सकें और खून बना सकें। तो इस तरीके से ब्लड कैंसर वाले बीमारी में भी खून की कमी होती है। इसके अलावा एक नॉर्मल प्रोसेस, जब कोई महिला प्रेग्नेंट होती है उस टाइम पे भी शरीर में ब्लड की कमी होने लग जाती है, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है जब आपके पेट में कोई बच्चा पल रहा होगा तो वो सारे न्यूट्रिशन डिवाइड हो जाता है दो जीवों के बीच में। वही न्यूट्रिशन माता के बीच में जाती है और वही उस बच्चे के लिए भी जाता है। तो ऐसे कंडीशन में भी शरीर में खून की कमी हो जाती है। इसके अलावा अनफॉर्चुनेटली अगर किसी पेशेंट का एक्सीडेंट हो जाता है तो ऐसे कंडीशन में हमें ऑपरेशंस करने पड़ते हैं या हो सकता है कि एक्सीडेंट के टाइम पे कुछ मेजर वेसल्स मतलब कि जो धमनियाँ हैं या सीरा है, उनमें कोई इंजरी हो जाता है, उसकी वजह से खून काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में बहने लग जाता है। हो सकता है कि किसी नॉर्मल एक्सीडेंट में किसी का लीवर, किसी की स्प्लिन इंजरी हो जाए, तो ऐसे कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा खून बहता है। ये ज़रूरी नहीं कि वो खून बाहर में आपको दिखाई देगा बहता हुआ, वो खून इंटरनली मतलब कि अंदर में भी बहता हुआ हो सकता है। ये ढेर सारे ऐसे कंडीशन हैं जब शरीर में खून की कमी हो जाती है। ऐसे कंडीशन में पेशेंट को सांस लेने में परेशानी होती है, घबराहट सा फील होता है, बेचैनी होती है, पसीना आता है। ये सारे खून की कमी के लक्षण हैं। बस पेशेंट बहुत जल्दी थक जाता है। जब किसी महिला को खून की कमी होती है तो बहुत आसानी से थक जाती है। भारत में महिलाओं में खून की कमी होने का सबसे मेन रीज़न है उनके खान पान का सही ना होना। इसी की वजह से महिलाओं में खासकर प्रेगनेंसी के टाइम में ये देखा जाता है कि उनमें आयरन की डेफिशिएंसी हो जाती है, आयरन की कमी हो जाती है और विटामिन बी ट्वेल्व की कमी हो जाती है। इसकी वजह से उनके शरीर में खून की कमी होती है, मतलब कि एनीमिया हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि खून की कमी हो सकती है। दूसरा, आपको इस बात पे फोकस करना है कि हम एक ह्यूमन हैं और हमारे अंदर ह्यूमैनिटी होनी चाहिए किसी पर्सन का हेल्प करने के लिए। एक बेसिक डेटा जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ कि भारत में हर एक दिन में कम से कम पंद्रह हज़ार नौ सौ पैंतालीस यूनिट ऑफ ब्लड पेशेंट को चढ़ाए जाते हैं। आप देख पा रहे हैं कि एक दिन में पंद्रह हज़ार नौ सौ पैंतालीस यूनिट ऑफ ब्लड का खपत है। ये ब्लड कहाँ से आएगा? जब हम आप जैसे लोग जो हेल्दी हैं वो ब्लड डोनेट करेंगे तभी इसका डिमांड पूरा हो पाएगा। तो हमारा ये दायित्व बनता है कि जब कभी भी हमें मौका मिले तो हमें ब्लड डोनेट करना चाहिए। चलिए अब हम बात करते हैं कि क्या-क्या क्राइटेरिया है जब आप ब्लड डोनेट कर सकते हैं। सबसे पहला आपका उम्र। अगर आपका एज 18 साल से लेकर के पैंसठ साल तक के बीच का है तो आप blood donation कर सकते हैं। 18 साल से कम बच्चों को या पैंसठ साल से अधिक उम्र के बुजुर्गों को blood donation नहीं करना चाहिए। अगर आपका वजन कम से कम 45 किलोग्राम है तब आप blood donation कर सकते हैं। अगर आपके शरीर में खून का स्तर, जिसे हम हीमोग्लोबिन कहते हैं, उसका स्तर कम से कम 12.5 ग्राम परसेंटेज है तब आप blood donation कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फिट एंड हेल्दी हैं, मतलब कि अभी आप किसी भी तरीके के कोई भी बीमारी से ग्रसित नहीं हैं, तो भी आप blood donation कर सकते हैं। दूसरा सबसे बड़ा चीज़ जो हम लोगों के मन में एक मिथ होता है कि अगर हम अपने शरीर से खून किसी को डोनेट कर देंगे तो हमारे शरीर में खून की कमी हो जाएगी। मैं वापस से आपको बता देना चाहूँगा कि हमारे ब्लड में जो सेल्स होती हैं, जो कोशिकाएँ होती हैं, उनका लाइफ टाइम एक फिक्स होता है, उनका जीवन काल फिक्स होता है। लाल रक्त की जो कणिकाएँ होती हैं उनका जीवन काल 120 दिनों का होता है, मतलब कि तीन महीनों का होता है। हर तीन महीने के बाद आपके शरीर से वो लाल रक्त कणिकाएँ मर जाती हैं और दूसरे लाल रक्त कणिकाएँ बन जाती हैं। तो आपको इस बारे में बिल्कुल चिंता नहीं करनी चाहिए कि आपके शरीर से ब्लड कम हो जा रहा है अगर आप डोनेट कर रहे हो तो, बल्कि ये एक पॉजिटिव चीज़ होता है कि जब आप अपने बॉडी से ब्लड को बाहर किसी दूसरे पेशेंट को डोनेट करते हो तो आपके हड्डियों के बोन मैरो हैं उनको स्टिमुलेशन मिलता है नए तरीके से नए सेल्स बनाने के लिए। तो इस तरीके से आपको पता है कि जब भी कोई फैक्ट्री चलती रहती है तभी वो अच्छी रहती है, रुकी हुई कोई भी फैक्ट्री अच्छी नहीं होती है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि ऐसे क्या-क्या कंडीशंस हैं जब आपको blood donation नहीं करना चाहिए।
सबसे पहला चीज़, अगर आप डोनेशन के दिन में बीमार जैसे महसूस कर रहे हो या तो आपका तबीयत सही नहीं लग रहा हो, तब आपको blood donation नहीं करना चाहिए। दूसरा, अगर आप किसी बीमारी से ग्रसित हैं और उसके लिए रेगुलर कोई दवाई खाते हैं, तब भी, भी आपको blood donation नहीं करना चाहिए, क्योंकि बहुत सी दवाइयाँ ऐसी होती हैं जो ब्लड में मिक्स हो जाती हैं और जिस पेशेंट को उसका ज़रूरत नहीं है उसके शरीर में हम खून के साथ में उस दवाई को डाल देते हैं, तो ये स्वाभाविक तौर पे पेशेंट के लिए अच्छी बात नहीं होगी। अगर आपको पिछले एक साल के अंदर में कभी पीलिया हुआ है तो भी आपको blood donation नहीं करना चाहिए। ऐसा इसलिए कहा जाता है क्योंकि पीलिया हमारे शरीर में खून के टूटने की वजह से होता है। अगर आपको एक साल के अंदर में पीलिया हुआ है तो डेफिनेटली ये इंडिकेट करता है कि आपको खून की कोई ना कोई बीमारी है। ऐसे कंडीशन में आपको खून डोनेट करने से अवॉइड करना चाहिए जब तक कि आप पूरे तरीके से जांच ना करा लें। उसके बाद भी अगर आपको पिछले एक साल के अंदर में जॉन्डिस मतलब कि पीलिया हुआ है तो आपको blood donation नहीं करना चाहिए। अगर पिछले कुछ समय में आपका कोई सर्जरी हुआ है तभी भी आपको blood donation नहीं करना चाहिए, क्योंकि उस टाइम पे खुद आपके शरीर को अधिक मात्रा में खून की आवश्यकता पड़ेगी। इसके अलावा अगर पेशेंट एड्स या एचआईवी का मरीज है तभी भी उसे ब्लड डोनेट नहीं करना चाहिए। साथ ही अगर वो पेशेंट एचआईवी या एड्स के रिस्क पे है, मतलब अभी उसे एचआईवी या एड्स नहीं है, लेकिन अगर उसे रिस्क है एचआईवी या एड्स होने का, तभी भी उसे blood donation करने से अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा अगर आपने पिछले एक साल में अपने शरीर में कहीं पर भी टैटू बनवाया है तो भी आप blood donation नहीं कर सकते एक साल तक। तो अब मैं और आप रेडी हो चुके हैं blood donation के लिए। अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या-क्या चीज़ें हमें blood donation से पहले ध्यान देनी चाहिए, क्या चीज़ें हमें अपने आप के अंदर प्रिपरेशन करना चाहिए blood donation करने से पहले। सबसे पहली बात, ब्लड मतलब कि हमारे शरीर से फ्लूइड मतलब कि द्रव जो है उसे शरीर से बाहर निकाला जा रहा है। आपको अपने शरीर में द्रव की मात्रा को बढ़ानी है, तो उससे पहले कि आप blood donation करें आपको बहुत अधिक मात्रा में पानी पीना है। ज़्यादा पॉसिबल हो सके तो आपको अधिक से अधिक मात्रा में जूस पीना है। blood donation करने से पहले आपको बैलेंस डाइट लेना है, मतलब कि ना तो ज़्यादा हेवी डाइट लेना है और ना ही ज़्यादा लाइट डाइट। जो आपका रेगुलर नॉर्मल दाल चावल रोटी है आप उसे खाइए। प्रोटीन के सोर्स के तौर पे आप कुछ खा सकते हैं, सलाद वगैरह भी खा सकते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि आपको बैलेंस डाइट रखना है, ऐसा हेवी डाइट नहीं लेकर के जाना है आपको। इसके अलावा आपको बिल्कुल स्ट्रिक्टली तौर पे अवॉइड करना है अल्कोहल का कंजम्पशन इससे पहले कि आप blood donation करें। आपको पता होगा कि जब आप blood donation करने जाते हैं, जब आप अल्कोहल पीते हैं तो उसमें क्या होता है कि अल्कोहल ब्लड में मिल जाता है और हम वापस से ब्लड में अल्कोहल मिला करके पेशेंट को देंगे तो ये पेशेंट के लिए अच्छी बात नहीं होगी। blood donation करने से पहले आपको एडिक्वेटली पर्याप्त मात्रा में नींद लेना है। एक अच्छा नींद आपको blood donation के बाद जल्दी रिकवर होने में हेल्पफुल होता है। तो कम से कम आप छः से सात घंटे का नींद पूरा करें। जिस दिन आप blood donation के लिए जाते हैं उस दिन ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप लूज़ कपड़े पहन करके जाएँ ताकि आपको कंफर्टेबल फील हो और आप आसानी से blood donation कर पाएँ। साथ ही blood donation के टाइम पे जब कैनुला लगाया जाता है तो उससे होने वाले कॉम्प्लिकेशंस न हो, आपके धमनी और शिराओं पे कोई भी ब्लॉकेज न आ सके। इसके अलावा एक जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपको अपनी सारी मेडिकल हिस्ट्री डॉक्टर के साथ में शेयर करनी चाहिए। मतलब कि अगर आपको पहले कोई बीमारी रहा हो या किसी और बीमारी की वजह से सर्जरी हुआ हो, कभी आपको खून चढ़ाने का ज़रूरत पड़ा हो, तो ये सारी चीज़ें आपको डॉक्टर के साथ शेयर करना चाहिए।
इतना ही नहीं, अगर आपके परिवार में किसी के साथ कोई ऐसा बीमारी है जो खून टूटने की बीमारी हो, ऐसा कोई भी बीमारी जो जेनेटिकली होता है, मतलब कि एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में स्थानांतरण होता है, ऐसे हर बीमारी के बारे में आपको डॉक्टर के साथ में सब कुछ शेयर करना चाहिए। तो अब आप और हम blood donation करके आ चुके हैं। अब हमको अपने बॉडी को हेल्दी रखना है तो हमें क्या-क्या करना चाहिए। वापस से मैं आपको बताऊंगा कि हमारे शरीर से वॉल्यूम ऑफ फ्लूइड मतलब कि द्रव को शरीर से बाहर निकाला गया है, उसे वापस से उसके अमाउंट को रिप्लेनिश करना है तो हम अधिक से अधिक मात्रा में जूस पिएँ और पानी पिएँ। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि blood donation करने के तुरंत बाद आप दौड़ने न लगें, कोई काम न करने चले जाएं। आपको कम से कम 10 से 15 मिनट का रेस्ट चाहिए होगा ताकि आपकी बॉडी ब्लड में जो कमी हुई है उसको अच्छे से अंडरस्टैंड कर सके और अपने शरीर को मैनेज कर सके। इसके अलावा जब आप ब्लड डोनेट करते हैं तो कैनुला को हटा करके वहाँ पर एक बैंडेज लगाया जाता है। आपको ध्यान देना है कि आप छः घंटे के बाद ही उस बैंडेज को हटाएं। इसके अलावा blood donation करने के बाद में अगर आपको किसी भी तरीके का डिस्कम्फर्टनेस या परेशानी होता है तो आपको डेफिनेटली ब्लड बैंक में डॉक्टर से जा कर के मिलना चाहिए। ये परेशानी आपको बहुत ज़्यादा कमज़ोर बना सकती है, या हो सकता है कि आपको बुखार आ रहा हो, ऐसा भी हो सकता है कि आपको सांस लेने में परेशानी हो रही हो। blood donation करना अच्छी बात है हमारी कम्युनिटी के लिए, हमारे समाज के लिए, क्योंकि हो सकता है अगले दिन हमें या हमारे किसी परिवार वाले को ही खून की ज़रूरत हो। तो अगर हम इस चीज़ को सपोर्ट करेंगे कि blood donation करना चाहिए तो हमारे लिए भी वो खून अवेलेबल हो। सो हेलो दोस्तों, आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आपको समझ में आया होगा कि blood donation क्यों ज़रूरी है और आप इस वीडियो से मोटिवेटेड भी हुए होंगे कि आपको blood donation करना चाहिए। अगर आपको ये वीडियो जानकारी वाला लगा तो आप इसे अपने लोगों के साथ में, अपने दोस्तों के साथ में, अपने रिश्तेदारों के साथ में शेयर करिए और इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यही वो जरिया है जिससे आप मेरे वीडियो को सबसे पहली बार देख पाएंगे। तो ऐसे स्वास्थ्य से रिलेटेड ढेर सारे रोचक जानकारियों के लिए बने रहिए मेरे यूट्यूब चैनल के साथ में। मैं हूं आपका दोस्त Dr. Devkumar Sahu. मिलते हैं जल्दी ही एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ में। तब तक आप अपना ध्यान रखें और खुद जाकर के blood donation करें और दूसरों को भी blood donation करने के लिए मोटिवेट करें।